धाकड़ खबर के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान।
Dhaakad Khabar, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज।
धाकड़ खबर के न्यूज़ रूम से मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। Bihar और उत्तर प्रदेश में हुए उपचुनाव के नतीजों के बाद हमने जो सीरीज शुरू कर रखी है उसकी चौथी रिपोर्ट आपके सामने रखने जा रहा हूं। पहली रिपोर्ट में हमने रखा किस किस की हार हुई, दूसरी रिपोर्ट में हमने आंकड़ों के हिसाब से रखा कि सीएम ज़्यादा हारे कि डिप्टी सीएम ज़्यादा हारे, और तीसरी रिपोर्ट में हमने रखा कि देश के अंदर एक युवा नेतृत्व उभर रहा है। हम हमारी पिछली खबरों पर जाकर देख सकते हैं, हमारे चैनल के आ, कैटेगरी पर जाकर देख सकते हैं। उत्तर प्रदेश चुनाव नतीजे रिपोर्ट के नाम से हमारी कैटेगरी मिलेगी, आप हमारी कैटेगरी पर देख सकते हैं। इस खबर में मैं आपके सामने क्या रखने जा रहा हूँ, इस खबर में आपके सामने मैं ये रखने जा रहा हूँ कि इस चुनाव के नतीजों से किस किस की कैसे कैसे हवा निकली, किन चीज़ों की हवा निकली, किन चीज़ों का पूरा जो परसेप्शन बना हुआ था वो टूटा और उसके असर क्या होंगे। दो मुद्दे इस खबर में पूरी मैं अपने रखने जा रहा हूं। तो सबसे पहली बात यह है, पॉजिटिव चीज़ से अपनी बात की शुरुआत करते हैं कि सपा बसपा ने एक बार फिर साबित कर दिया कि वो अगर साथ आ जाएं तो नफरत करने वाली राजनीतिक पार्टियों को धूल में मिला सकते हैं। आपको याद होगा 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को बाबरी मस्जिद शहीद हुई। उस वक्त 221 विधायकों की सरकार चलाते थे कल्याण सिंह, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हुआ करते थे। सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दे रखा था, कहा था कि हम बाबरी मस्जिद की हिफाजत करेंगे, लेकिन बाबरी मस्जिद शहीद होगी, बाबरी मस्जिद को ढहा दिया गया। उसके बाद घमंड में चूर हुए क्योंकि उन्हें पता था, उनके पास रिपोर्ट थी और खुलेआम दिन के उजाले में बाबरी मस्जिद को ढाया गया। लोगों ने वहां से ईंटें ला ला के अपने घरों में लगा ली, अपनी दीवारों में लगा ली। तो उन्हें पता था नफरतें उफान पर हैं, तो उन्हें लगा कि ऐसे माहौल में अगर चुनाव करा दिए जाएं तो क्या होगा, 221 विधायकों की जगह 350 से ज़्यादा विधायक आएंगे। और उन्होंने घमंड में चूर होकर सरकार को भंग कर दिया। छह महीने बाद ही उन्नीस सौ तिरानवे में चुनाव हुआ। पहली बार सपा बसपा साथ मिलकर चुनाव लड़ी और उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को हाशिए पर पहुंचा दिया। वैसा ही कुछ होता हुआ अब 25 साल बाद दोबारा नजर आ रहा है। तो सच बात यही है कि अगर दलित, शोषित, पिछड़े और अल्पसंख्यक एक साथ मिल जाएं तो उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ सतहत्तर, पिछहत्तर और उन्नीस सौ तिरानवे जैसी क्रांतियां कई बार लिखी जा सकती हैं। लोग बात करते हैं कि मोदी जैसा करिश्माई नेतृत्व कोई नहीं है। मैं कहता हूं ये सब बातें फजूल हैं। हिंदुस्तान की राजनीति में ये बातें कोई मायने नहीं रखती हैं। ये वो देश है जहां कोई नहीं कह सकता था कि अटल बिहारी वाजपेयी तेईस पार्टियों की सरकार चलाएंगे, क्योंकि लोग परेशान थे। छह महीने कभी एच डी देवगौड़ा प्रधानमंत्री रहते थे, छह महीने कभी इंद्र कुमार गुजराल प्रधानमंत्री रहते थे, लोग परेशान रहते थे। लेकिन उन्होंने तेईस पार्टियों को जोड़ के बना लिया, वो सत्ता में आए। उन्होंने वीर सावरकर को भी भारत रत्न देने की कोशिश की। खैर, हमारे देश के जो उस वक्त के राष्ट्रपति थे के आर नारायण साहब, मैं उनको सैल्यूट करूंगा। उन्होंने साफ मना कर दिया कि वीर सावरकर को हम क्या नाम है भारत रत्न नहीं देने देंगे। समझाया, मान भी गए थे वो। उसके बाद उन्होंने शुरू किया। 2004 में किसी को कल्पना थी कि कांग्रेस सरकार बना लेगी, कोई करिश्माई नेतृत्व दिखता था, कोई एक चेहरे पे चुनाव लड़ा गया था, तो ये सब भूल जाइए, यहाँ कुछ भी हो सकता है, यहाँ कुछ भी हो सकता है। बारह पार्टी की सरकार इंद्र कुमार गुजराल चला रहे थे, अगली सरकार बनी तो तेईस पार्टी के अटल बिहारी वाजपेयी की, तो कुछ पता नहीं है 2019 में क्या होगा, क्योंकि जो गोरखपुर और फूलपुर में दिखाई दिया ना, इसकी भी कल्पना किसी को नहीं थी। चलते हैं खैर मुद्दे की तरफ। तो पहली ये पॉजिटिव बात आपके सामने रखनी थी और उसी के बाद अपनी बात को आगे बढ़ाना चाहता हूं। सबसे पहले बात करना चाहता हूं भोंपू मीडिया पर। मैं हमेशा कहता हूं कि जब भोंपू मीडिया कहीं जाके कैंपेनिंग करता है चुनाव के दौरान तो एक विशेष पार्टी को फायदा होता है। जैसे त्रिपुरा, तीन राज्यों में चुनाव हुए, नागालैंड, त्रिपुरा और मेघालय, लेकिन भोंपू मीडिया त्रिपुरा में जाके लगा तो त्रिपुरा में एक पार्टी को फायदा हुआ। लेकिन इस चुनाव ने जो गोरखपुर और फूलपुर में हुआ उसने साबित कर दिया कि अब लोग भोंपू मीडिया के बहकावे में भी नहीं आ रहे हैं, वो भोंपू मीडिया को पहचान चुके हैं, वो उसकी नफरतों को पहचान चुके हैं। वो जाता है हिंदू मुस्लिम करता है और वो किसको बेनिफिट पहुंचाने के लिए, क्यों इन टीवी चैनलों के कई मालिकान लोकसभा में, राज्यसभा में, राज्यसभा में जा रहे हैं, इस खबर में आपको बताऊंगा। तो पहली जो अच्छी चीज़ है जिसकी जो हवा निकली है वो हवा निकली है भोंपू मीडिया की। भोंपू मीडिया की हवा निकल गई है, लोगों ने भोंपू मीडिया को नकार दिया, भोंपू मीडिया उनके सामने झूठ जो परोसने की कोशिश करेगा अब लोग उसको स्वीकार नहीं करेंगे, क्योंकि उन्होंने भोंपू मीडिया का बहुत झूठ देख लिया है। दूसरे, राज्यसभा जाने का जो ख्वाब सजाए बैठी थी भारतीय जनता पार्टी नौ सीटों पर, उसकी हवा निकल गई है। कैसे हवा निकल गई आपको बताते हैं। भारतीय जनता पार्टी के पास 324 विधायक हैं उत्तर प्रदेश में प्लस करके, जबकि अपने 312 हैं। उसके हिसाब से वो 8 विधायकों को बड़ी आसानी से भेज सकती है। 9 विधायकों को भेजने के लिए उसको 333 विधायक चाहिए, यानी कि उसको 9 विधायक और चाहिए और उसके पास 9 विधायक नहीं है, तो वो सेंधमारी की कोशिश में लगी हुई थी। लेकिन जब नतीजे आए तो लग ये रहा था कि वो सॉरी भारतीय जनता पार्टी सेंधमारी की कोशिश कर रही थी और उसको लग रहा था कि जो शिवपाल खेमा है समाजवादी पार्टी के अंदर, वो अखिलेश यादव से नाराज है, वो चार पांच विपक्ष निर्दलीय लोग वो मिलकर उनको समर्थन कर देंगे और उनके नौ के नौ नवा कैंडिडेट भी उनका राज्यसभा में चला जाएगा। लेकिन नतीजों ने साबित कर दिया कि अब शिवपाल यादव अखिलेश के खिलाफ जाने की कोशिश नहीं करेंगे, वो अपनी पार्टी के साथ रहेंगे, क्योंकि अखिलेश ने अपने करिश्माई नेतृत्व से दिखा दिया है कि उनके अंदर नेतृत्व की क्षमता है। तो वो ख्वाब जो था उसकी हवा निकल गई है। उम्मीद है आठ से ज़्यादा इनके नहीं जा पाएंगे।
इसके साथ साथ भोंपू मीडिया के तीसरे हिस्से में बताते हैं, भोंपू मीडिया के किन पत्रकारों के अरमानों की हवा निकली है सब। आलोक मेहता एक बहुत सीनियर पत्रकार हैं, 40 साल से हैं, मैं पूरे अदब और एहतराम के साथ उनका नाम लेना चाहता हूं। लेकिन जब से 3 साल 9 महीने से सरकार बनी है, आप तमाम टीवी चैनल पर, खासकर आज तक पर, जी न्यूज़ पर उनको खूब देखेंगे विशेषज्ञ के तौर पर। वो एक पार्टी का, सत्तारूढ़ पार्टी का उनके लिए काम करते हुए दिखाई देते थे। मकसद क्या था कि साहब जितनी सरकार की वो करेंगे, 40 साल हो गए राज्यसभा कभी जा नहीं पाए, ये पार्टी हो सकता है राज्यसभा भेज दे। उनके अरमानों की हवा निकल गई है, विचारों की, उनके अरमानों की हवा निकल गई है। कासगंज दंगे के दौरान, जब कासगंज दंगा हुआ था आपको याद होगा, मेल टुडे के जो संपादक हैं अभिजीत मजूमदार, उन्होंने ट्वीट किया कि लो जी चंदन गुप्ता के बाद अब राहुल उपाध्याय की मौत हो गई, मुसलमानों ने एक कत्ल और कर दिया। ऐसे करके उन्होंने ट्वीट किया। बाद में उन्होंने ट्वीट हटा लिया जब राहुल उपाध्याय खुद सामने आ गया नोएडा के अंदर, उसने कहा मैं जिंदा हूं। तो ये क्यों कर रहे थे अभिजीत मजूमदार ऐसा? क्योंकि इन्हें भी लग रहा था कि मैं राज्यसभा चला जाऊंगा, सरकार की जितनी चापलूसी करेंगे, नफरत फैलाने में जितना सहयोग करेंगे उतना इनको फायदा होगा, ये चले जाएंगे। तो इनकी भी हवा निकल गई, ये भी राज्यसभा नहीं जा रहे हैं। पद्मावती मामले में ट्विटर पर दुनिया भर की बकवास करने वाले रोहित सरदाना आज तक पर हैं आजकल, जी न्यूज़ पे थे पहले, उन्होंने भी खूब कोशिशें की, उनकी भी हवा निकल गई है। प्रधानमंत्री मोदी का 2018 में सबसे बड़ा इंटरव्यू लेने वाले, जिसमें पकोड़े की बात की गई, पकोड़ा विकास का मॉडल बताया गया, तो उसको उन सुधीर चौधरी की भी हवा निकल गई, वो भी राज्यसभा नहीं जा रहे हैं। रिपब्लिक न्यूज़ चैनल के जो प्रमोटर हैं राजीव चंद्रशेखर, वो ज़रूर जा रहे हैं साहब, उनका ज़रूर काम चल गया है, उनका आ, सिक्का ज़रूर चल गया है। कर्नाटक से भारतीय जनता पार्टी उनको राज्यसभा भेज रही है, ये पत्रकारों की सूची है, तो वो राज्यसभा जा रहे हैं। रिपब्लिक टीवी के बारे में आप जानते ही होंगे, वो रात दिन, मैं तो आजकल ही कहता हूँ कि दूरदर्शन, राज्यसभा, लोकसभा, जितने भी तमाम चैनल हैं इनको बंद कर देना चाहिए, ज़रूरत ही नहीं है। बहुत सारे प्राइवेट दूरदर्शन शुरू हो गए हैं जो भोंपू की तरह सारे दिन बजते हैं। ठीक, आपको मेरा अंदाज़ कुछ अखरता होगा, कुछ लगता होगा कि मैं अटपटा बोलता हूँ, लेकिन सच्चाई यही है। तो राज्यसभा भेजने के मामले में किनको कामयाबी मिली? सिर्फ एक पत्रकार को कामयाबी मिली। अब बात करते हैं पूरा गुणा भाग है क्या उत्तर प्रदेश के राज्यसभा का। तो राज्यसभा के बारे में आपको बता दें, समाजवादी पार्टी के पास सैंतालीस सीटें हैं, मायावती के पास उन्नीस सीटें हैं, कांग्रेस के पास सात सीटें हैं और आरजेडी के पास एक सीटें हैं। सबको अगर हम मिला देते हैं तो चौहत्तर सीटें हैं। राज्यसभा में एक कैंडिडेट जाने के लिए सैंतालीस सीटें चाहिए। अगर सपा अपने कैंडिडेट जया बच्चन के हक में सैंतालीस वोट करा देती है, दस वोट उसके पास फालतू बच जाते हैं। वो दस वोट जैसे हमने जोड़ा और उन बाकी कांग्रेस, बसपा और आरजेडी को जोड़ दें तो सैंतीस वोट बाकी बच जाते हैं। वो अगर मिल जाते हैं तो बी आर अंबेडकर जो है वो बसपा ने जिन्हें प्रत्याशी बनाया, बहुजन समाज पार्टी ने जिन्हें प्रत्याशी बनाया, वो आसानी से राज्यसभा जा सकते हैं। लेकिन अभी भी उसमें कहाँ खटपट है? अभी उसमें खटपट सिर्फ एक जगह नजर आ रही है, वो है नितिन अग्रवाल, जो नरेश अग्रवाल के बेटे हैं, विधायक हैं। नरेश अग्रवाल भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो चुके हैं। तो उन्होंने ऐलान भी किया है कि उनका बेटा नितिन अग्रवाल जो है वो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान करेगा। लेकिन अखिलेश यादव, बसपा, कांग्रेस और आरएलडी अजीत सिंह वाली पार्टी, अगर वो जो निर्दलीय प्रत्याशी हैं उनमें से, निर्दलीय विधायक हैं उनमें से अगर अपने साथ किसी को मिला लेती है तो बहुजन समाज पार्टी के जो कैंडिडेट हैं बी आर अंबेडकर वो आसानी से राज्यसभा जा पाएंगे। तो यहाँ इसकी भी हवा निकल जाएगी, जो ये पूरा षड्यंत्र नरेश अग्रवाल को अपने साथ मिला के राज्यसभा नवी सीट हथियाने के तौर पर रचा गया था, उसकी भी हवा निकल जाएगी। तो हमारे चैनल को कंटिन्यू देखते रहिए, क्योंकि Bihar और उत्तर प्रदेश के चुनाव के बहुत सारे पहलुओं से मैं आपको अवगत कराऊंगा, क्योंकि भोंपू मीडिया आपको वो सब नहीं दिखाएगा। आपको हमारी ये खबर कैसी लगी कमेंट्स के रूप में आप अपनी राय दे सकते हैं, हमारी खबर को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी खबरों को शेयर कर सकते हैं। फिर ऐसे एक सुलगते हुए मुद्दे के साथ मैं आपके बीच हूँगा हाजिर। फिलहाल अभी मुझे दें इजाज़त।